राम राम किसान भाइयों, मैं अजय सिंघानिया अपने चैनल the Auraiya farming में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं अपने खेतों की शिमला मिर्च जो है वो मैं दिखा रहा हूं कि मैंने देखिए मल्च के ऊपर और बेड के ऊपर की है, जिससे कि हमारा पौधा एकदम सुंदर और अच्छा खड़ा हुआ है। तो मैं अपने सभी किसान भाइयों को कहूँगा कि मैं एक प्रैक्टिकल किसान और जो खेतों में करूँगा वही दिखाऊँगा। देखिए हमारी शिमला जो है किसी भी पेड़ में देख लीजिए, हमारी शिमला फल पूरी तैयार है। ये देखिए शिमला लगा हुआ है, सभी में आठ दस फल लगे हुए हैं। इसमें भी देखिए शिमला का फल लगा हुआ है, इधर भी देखिए सभी में शिमला का फल लगा हुआ है। जो हमने ये, ये देखिए बेड के ऊपर हमारी शिमला है और इस पे मल्च लगा हुआ है। तो ये बेड और मल्च लगाने का आपको फ़ायदा दिख रहा होगा कि देखिए हमारा खेत पूरा क्लीन पड़ा हुआ है। इस तरीके से देखिए हमारा ये तीन से चार एकड़ में शिमला मिर्च जो है मैंने कर रखी है। और मैं अपने सभी किसान भाइयों को दिखाऊंगा कि भैया मैं फेक यूट्यूबर नहीं हूँ और ना ही फेक किसान हूँ। जो अपने खेतों में करता हूँ वही प्रैक्टिकल मैं अपने यूट्यूब चैनल पर डालता हूँ। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करते जाएं और फेक यूट्यूबरों से सावधान रहें। ये देखिए हमारा खेत एकदम क्लीन पड़ा हुआ है। ये हमने एक सीजन के लिए पच्चीस मैक्रोन वाली जो पन्नी लगाई है मल्चिंग वाली। तो मैं अपने सभी किसान भाइयों से कहना चाहूँगा कि हमारे खीरा भी खड़े हुए हैं करीब करीब दो एकड़ में। तो मैं आल टू आल फसल जो भी करता हूँ सब्जियों वाली, वो मैं मल्च के ऊपर और बेड के ऊपर ज़रूर करता हूँ। अगर मैंने देखा है कि मल्च नहीं लगा रहा हूँ तो वो उसमें खर्चा जो होता है तीन साढ़े तीन हज़ार रुपये का मल्चिंग पन्नी का, तो उसमें लेबर खर्चा ज़्यादा लगता है जो जिसमें मल्चिंग पन्नी नहीं डालते। ये देखिए मेरा ही इसमें पानी के लिए होता है। ये देखिए यहाँ से सभी जगह डिवाइड कर देता हूँ। तो जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करते जाना। ये देखिए आल टू आल देख लो, हमारे पूरे खेत की नालियाँ जो हैं इसमें पानी जाने वाली, ये देखिए साफ पड़ी हुई हैं। और जो यूट्यूबर इस पे डालते हैं इधर उधर से जानकारी लेकर के, मैं अपने सभी किसान भाइयों को बताना चाहूँगा कि जिस किसान भाई को, जिस यूट्यूबर भाई को चैलेंज के साथ मैं कहता हूं कि हमारे किसान भाई जो भी जानकारी लेना चाहता हमारे खेत पे आ जाए और मैं आल टू आल जानकारी दूंगा। जिधर से भी देखना चाहते हो उधर से आप देख सकते हो। ये देखिए मैं अपनी अचारी मिर्च जो है मैं वो भी आपको दिखाऊंगा। ये देखिए सामने, साथ में मैं अपना खीरा का भी फसल दिखाऊंगा। ये देखिए हमारी अचारी मिर्च लगी हुई है दूसरे खेत में, ये एक एकड़ के समथिंग में <clears throat> हमारी अचारी मिर्च है। ये देखिए इसमें अगर फरद है, देखिए ये अचारी मिर्च है हमारी, और ये सभी में देखिए फूल है। अगर किसी भाई का फल और फूल झड़ रहा हो या झुलसा रोग लगने जा रहा हो, ये देखिए कितना सुंदर सुंदर हमारा टूट हो रहा है इसमें। हमने दो दो खेत हैं जो कि हमारे उसमें अचारी मिर्च हमने कर रखी है। ये देखिए किसी भी खेत के अंदर हमारे जाएंगे किसान भाइयों तो मैं चैलेंज के साथ कहता हूं कि देखिए आपको पूरे खेत का लोकेशन मैं दिखा रहा हूं, घूम घूम के दिखा रहा हूं। देखिए हमारी मिर्च इतनी सुंदर है और जिस नाली में घुस जाएंगे उसमें बिल्कुल भी आपको ये नहीं कि घास लगी हुई दिखाई दे जाए। मैं घास खरपतवार जो होता है वो नहीं, बिना दवाई के। और सिर्फ ये फ़ायदा हम ले रहा हूँ, मैं अपने भाइयों को बताऊंगा कि अगर ये फ़ायदा लेना है, खरपतवार नहीं होने देना है, तो आप मल्चिंग पेपर लगाएं और बेड पे ही अपनी फसल करें। ये देखिए हमारे पूरे आल टू आल खेत में आप किसी भी खेत में घुस जाएं, आपको बिल्कुल भी खरपतवार नहीं होगी। अगर खरपतवार हो रही है तो इन नाली जो होती है पानी लगाने की, तो इसके अंदर होगी, तो उसमें अपनी लेबर करके निकवाई करवा सकते, गुड़ाई करवा सकते हैं, दवाई भी डाल सकते हैं जिससे नष्ट हो जाए। तो मैं किसान भाइयों प्रैक्टिकल किसान हूँ, जो अपने खेतों में करूँगा वही आपको दिखाऊंगा। ये देखिए हमारी जो मिर्च है मल्च के ऊपर पे खड़ी हुई है, देखो ये मल्च बिछा हुआ है। मैं ज़्यादा तो नहीं कुछ बता सकता हूँ कि मैं क्या कर सकता हूँ। आप सभी किसान भाइयों देखिए, बेनिफिट के बारे में नहीं बता सकता हूँ मैं कितना बेनिफिट हो रहा, लागत के बारे में आप जो किसान हमारा करेगा, ये देखिए इतना इतना एक एक पेड़ में एक एक केजी लगा हुआ है। ये देखिए देखिए, और जो किसान अपना यूट्यूबर है जितना भी है सब फेक डालते हैं, हम कोई भी चीज़ फेक नहीं डालता हूँ। ये देखिए मिर्च का फरत देखिए, उसके बाद बात करें हमसे। देखिए मिर्च, ये देखिए मिर्च कितना फरा हुआ है। इस तरीके से अगर जो किसान भाई अपनी फसल करना चाहता है तो हमसे एक बार ज़रूर जुड़े और संपर्क करें। हमार हम आल टू आल जानकारी देते हैं, घुमा घुमा के पूरे खेत में कैमरा दिखाऊंगा कि हमारे खेत का पूरा आपको लोकेशन दिख रहा होगा कि देखिए ये हमारा एक एकड़ में इस खेत में है, दूसरे में भी है। और और ये सिर्फ और सिर्फ बर्मी कंपोस्ट, ट्राइकोडर्मा, ये उसी का कमाल है। अपने किसान भाइयों को कहूँगा जानकारी अच्छी लगे तो एक जाते जाते लाइक और सब्सक्राइब जरूर करते जाना। इसी के साथ मैं अपने वीडियो को विराम देता हूँ। राम राम, जय जवान जय किसान।